हेलो बेटा, आज हम फ़र्स्ट वर्ल्ड वार के समय भारत का जो औद्योगिक उत्पादन था वो क्यों बढ़ा था, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे बेटा। तो चलो शुरू करते हैं बेटा। ये पहले विश्व युद्ध तक बेटा, यानी फ़र्स्ट वर्ल्ड वार वॉर से पहले भारत का जो औद्योगिक उत्पादन था वह बहुत ही धीमा हो गया था बेटा, ख़त्म होने के कगार पर आ गया था, क्योंकि छोटे छोटे जो हमारे लघु कुटीर उद्योग थे वो भी ख़त्म होने लग गए थे, क्योंकि वो जो इंग्लैंड का बना हुआ मशीनी माल था वो यहाँ पर आकर सस्ते दामों पर बिकता था और हमारा हाथ से बना हुआ माल तो महँगे दामों पर बिकता था बेटा। इस प्रकार जो भारतीय उद्योग थे उसको काफ़ी नुकसान हुआ था बेटा। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान हमारा जो औद्योगिक उत्पादन था वो एकदम अचानक से बढ़ गया था। तो उसके क्या रीजन थे उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे बेटा। तो चलो शुरू करते हैं बेटा। जो फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था बेटा, इस युद्ध ने एक नई बिल्कुल स्थिति पैदा कर दी थी। ब्रिटिश कारखाने थे जो बेटा, वो सेना की जो ज़रूरतें थी उसको पूरा करने के लिए युद्ध संबंधी ही उत्पादन करने में व्यस्त हो गए थे बेटा, क्योंकि युद्ध से जो संबंधित सामग्री थी उसका ही उत्पादन करने लग गए थे। और इस बार और क्या हुआ बेटा, इसलिए भारत में मैनचेस्टर के माल का आयात कम हो गया और इंग्लैंड से जो बना हुआ माल यहाँ हमारे इंडिया में आता था बेटा, वो कम हो गया बेटा। इस प्रकार भारतीय बाजारों को रातों रात एक देसी विशाल देसी बाजार मिल गया। युद्ध लंबा खिंचा तो भारतीय कारखानों में भी फौज के लिए जूट की बोरियाँ, फौजियों के लिए वर्दी के कपड़े, टेंट और चमड़े के जूते, घोड़े व खच्चर की जीन, तो बहुत सारे अन्य सामान भी बनने लगे। नए कारखाने लगाए गए। पुराने कारखाने कई पोलियो में चलने लग गए। बहुत सारे नए मजदूरों को काम पर रखा गया और हर एक को पहले से भी ज़्यादा समय तक काम करना पड़ता था। इस प्रकार बेटा यही रीजन थे क्योंकि युद्ध के दौरान जो औद्योगिक उत्पादन था वो तेज़ी से बढ़ा बेटा। तो आई होप बेटा आपको समझ में आ गया होगा। थैंक यू बेटा।